हेलो दोस्तों नमस्कार आपका स्वागत हमारे इस वीडियो में और आज मैं बताऊंगा आपको कि आपको अपने लैप्टॉप या पीसी में कैसे वीजियल इस्टूडियो को इंस्टॉल कर सकते हैं तो बिना किसी देरी के अपन सीधे चलते हैं ग्रॉम राउजर पर और सर्च वार में सर्च करते हैं अपन वीजियल स्टूडियो कोड तो आपको जो पहली साइड दिखाई दे रही है इस पर आप क्लिक कर देना और क्लिक करने के बाद डाउंडोड फॉर विंडोज आप इस इसी लेकिन अगर 32 विट है तो आप नीचे आना अधर्स डाउंडोड और यहां पार विंडोज लिनेक्स मैक और 64 विट 32 उसे साब से अपनी सिस्टम के साब से डाउंडोड कर लेना मैं कर लेता हूं इसको डाउंडोड तो देखिए यह डाउंडोड हो गया है इसको कर ल नेक्स्ट नेक्स्ट और यहां पर आपको कुछ खेढ़कानी नहीं करने है केवल क्रियेटेट टेक्स्ट आइकन इसपर क्लिक कर देना है और नेक्स्ट इंस्टल और फिनिश तो देखिए विजल इस्टूडियो कोड इंस्टल हो जगा है अब अपन को इसमें कोड लिखने के लिए फोल्डर एड करना पड़ेगा तो एड फोल्डर और मैंने एक टीड्राइब में फोल्डर बना रखा था मैं इसको एड कर देता हूं एड करने के बाद अब आपको यहां से एक फाइल बना ले लिए है उस फाइल का नाम रख देता हूं मैं एलो.c सबसे पहले आप इसमें एक्स्टेंशन डाउनलोड करना तो एक्स्टेंशन के लिए आप यहां पर आना और यहां पर क्लिक कर देना क्लिक करने के बाद आप डाउनलोड कर लेना c c++ तो देखिए आपको चुभी पहले दिखाई दे रही है इसको आप इंस्टाल कर लेना यह एक्स्टेंशन होगा यह डाउनलोड एक एक्स्टेंशन और डाउनलोड कर लेते हैं आपन उसका नाम है code runner इस code को रन करने के तो देखिए एक्स्टेंशन क्यों मैंने इंस्टाल कर वाई थी उसका रीजन यह है कि अपन जैसे ही इस पर मैन लिखेंगे तो मैन लिखने के बाद देखिए इसने थोड़ा सा code खुदी लिख दिया है तो यह इसमें थोड़ी सी आसानी अपन को हो जाती है तो देखिए मैंने इसमें कुछ नहीं बहुत सिंपल छूटा सा हेलो वर्ड का एक प्रोग्राम लिख दिया है सबसे पहले आपको कुछ नहीं है आपको सेव करना है Ctrl S से सेव कर लेना है क्योंकि अगर आप सेव नहीं करोगे तो फिर उसको पता नहीं चलेगा Visual Studio Code को और वो पुरानी चीज को ही रन करता रहेगा सेव करने के बाद आपको CodeRunner पर रन कर देना है तो देखिए यह एक Error आ रहे है इस Error को सॉल्व करने के लिए अपनको एक Compiler डाउनलोड करना हुगा तो चलिए चलते है Chrome Browser पर और वहाँ पर अपन Compiler डाउनलोड करते हैं Compiler का नाम है MinGW MinGW को आपको इस Source Forage वाली साइड से डाउनलोड करना इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ अब MinGW के सेटप को आपको ओपन कर देना है और ओपन करने के बाद Install Continue अब आपको Continue पर क्लिक कर देना है आप उसको OK कर देना और OK करने के वाद अब देखिए आपको MinGW 32 Base इस वाले Checkbox को चेक कर देना है Mark for Installation और आपको MinGW 32 GCC G Plus वाले को भी Mark for Installation कर देना आप इन दोनों को आप चाहें तो सबको भी Mark for Installation कर देना मैं जो बता रहा हूँ इनको भी आप Mark for Installation कर सकते हैं तो अब मैं कर लेता हूँ Install और Apply Changes और Apply लाएं देख ये package डाउनलोड हो चुके हैं अब अपन close कर देते हैं इसको और इसको भी close कर देते हैं अब देखिए लास्ट step है आप इसको भी ध्यान से कर लेना तो आप अच्छे से विच रिष्टोर रिकोड चला पाएंगे, तो आपको क्या करना है, आपको दिस PC में आना है, और दिस PC में आने के बाद आपको C-Drive में आना है, और C-Drive में आने के बाद आप देखें, यहाँ पर MinGW, यह फोल्डर आपको देखाई देखें, इस पर क्लि कर लेना है, select कर लेना, select करने के बाद आपको copy कर लेना है, और copy करने के बाद आपको यहाँ आना है, इस PC पे और इस PC पे आने के बाद आपको right click करना है, right click करने के बाद आपको properties में आना है, properties में आने के बाद आपको advanced system setting, इस पर click करना है, और इस पर click करने के बाद आपको environment variable इस पर click करना है इस पर click करने के बाद आपको path इस पर click करना है दुबारा से बता देता हूं मैंने क्या किया है आपको this PC पर जाके right click करना है right click करने के बाद आपको advanced system setting पर click करना है advanced system setting पर click करने के बाद आपको environment variable इस पर click करना है और फिर path इस पर click करना है और path पर click करने के बाद आपको edit edit पर click करना है और edit पर click करने के बाद आपको new पर click करना है और new पर click करने के बाद आपने जो path वहाँ पर copy किया सा उस path को यहाँ पर paste कर देना है तो मैं कर देता हूँ इस path को paste और ok ok और ok ठीक है अब आपन चलते हैं सीवे अपने बीजियल स्टूडियो कोड में है और अब आपन कोड रनर पर इस कोड को रन करते हैं एक वार इसको अपन क्लोज करके देख लेते हैं तो देखिए है ये कोड सक्सेफ़ूली रन हो चुक है वो क्या है थोड़ा सा रहसे हटाना पड़ता है वीजिई स्टोड takiego कोड को इसलिए वो एरर दे रहा था तो ये कोड रन हो चुक है इसको मैं द diplomacy करके देखा देता हूं आपको तो दें मेर एम आप रहा है अब देखिए इसमें input लेने के लिए अगर आपको दिक्कतारी हो तो आपको setting में जाना है और setting में जाने के बाद आपको यहाँ पर tap करना है run in terminal इस setting को आपको खोजना है यह लई देखो इस check box को check कर लेना अगर आपके में check नहीं हो तो check कर लेना तो आपको input देने में कोई problem नहीं आएगी और इसमें बिल्कुल नहीं जानते कि कैसे visual studio port बर्क करता है तो थोड़ा सा time देना आप time के नुसर इसको अच्छी से समझ जाएंगे तो इस video का आप अपनी दोस्तों के साथ share करना